स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Rastogi coaching में। 2023 में जो विद्यार्थी एग्जाम देना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। 2023 का फिजिक्स का पेपर के बारे में बताया जाएगा, तो आप सभी विद्यार्थी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तीन सौ छियालीस जी डी यह पेपर का संकेतांक कोड होता है और यह पेपर का कोड एक सौ इक्यावन विषय कोड है, फिजिक्स का कोड एक सौ इक्यावन होता है और यह पेपर का जो कोड जो दिया गया तीन सौ छियालीस जी डी यह पेपर का संकेतांक दिया गया है। भौतिक विज्ञान का यह पेपर है और समय तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा। पूर्णांक जो है सत्तर नंबर का है। नोट यहाँ प्रश्न में देख सकते हैं लिखा प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। और यहाँ पर इसका खंड भी देख सकते हैं, निर्देश में क्या क्या दिया गया, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। इस प्रश्न पत्र में पांच खंड है, खंड अ, खंड ब, खंड स, खंड द तथा खंड य। खंड अ ब विकल्पी तथा प्रत्येक प्रश्न एक अंक के हैं। तो अ वाला जो प्रश्न दिया गया है यह ब विकल्पी में दिया गया और प्रत्येक प्रश्न जो है एक नंबर के हैं। और खंड ब में जो है अति लघुत्तरीय प्रश्न दिया गया है और उसमें प्रत्येक प्रश्न जो है एक नंबर के हैं। और सौ वाला में जो है लघुत्तरीय प्रश्न दिया गया है जो एक प्रकार के हैं, प्रत्येक का दो है जो है दो अंक का है। खंड द में लघुत्तरीय सेकंड प्रकार के हैं, प्रत्येक प्रश्न जो है तीन अंक का दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं खंड जो है य में विस्तृत उत्तरी प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न पाँच अंक का है। तो विस्तृत प्रश्न जो है पाँच अंक का मिलेगा। इस खंड के चारों प्रश्नों में आंतरिक विकल्प का चयन प्रदान किया गया है। ऐसे प्रश्नों में आपके दिए गए चयन में से केवल एक ही प्रश्न करना है। प्रश्न में प्रत्येक प्रतीकों का समान अर्थ है। अगला देख सकते हैं यहाँ पर जो दिया गया पूरा निर्देश दिया गया था, निर्देश को जो है आपसे विद्यार्थी अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यह तो खंड अ में प्रश्न दिया गया है, पहला प्रश्न दिया गया है बराबर द्रव्यमानों के गोले ए एवं बी को क्रमशः प्लस क्यू माइनस क्यू आवेश दिया गया है। यदि आवेशन के पश्चात इनके द्रव्यमान क्रमशः एम ए एवं एम बी हो तो एम ए और एम बी में संबंध होगा। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, चारों ऑप्शन को जो है आप सभी विद्यार्थी देख लीजिएगा। अगले भाग में जो इस पूरे पेपर को हल करके बताया जाएगा, इसमें केवल जो है प्रश्नों के बारे में बताया जाएगा कि जो 2023 के लिए यह महत्वपूर्ण पेपर है। देख सकते हैं ख ख वाला प्रश्न दिया गया कि प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में गमन कर रही है, आपतन कोण क्रांति कोण के बराबर है, अपवर्तन कोण का मान होगा। पहला दिया गया 45 अंश, 90 अंश, 0 अंश, 135 अंश। चार ऑप्शन है। यदि आपको आंसर मालूम हो तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर को जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न देख सकते हैं, ग वाला प्रश्न क्या पूछा जाएगा कि हाइड्रोजन परमाणु के वर्ण क्रम में प्राप्त पाशन श्रेणी के वर्ण रेखाओं की न्यूनतम तरंगदैर्ध्य होगा। नौ बटा आर है, आर बटा नौ है, नौ आर है, आर बटा तीन दिया गया है। तो इसका भी अगर आंसर आपको मालूम है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
अगला प्रश्न दिया गया, किसी धातु के कार्य फलन जो दिया गया है चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, शून्य गतिज ऊर्जा के प्रकाश इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन हेतु आवश्यक विकिरण की तरंग दैर्ध्य होगा सत्रह सौ एंगस्ट्रॉम, पंद्रह सौ पचास, इकतीस सौ आठ, सात सौ पचास एंगस्ट्रॉम। तो यहाँ पर विकल्प वाले प्रश्न जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से इसको देख लीजिएगा, क्योंकि ये 2023 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला देख सकते हैं, विद्युत चुम्बकीय तरंग के वैद्युत एवं चुम्बकीय क्षेत्र सदिश क्रमशः ई वेक्टर एवं बी वेक्टर है, तरंग संचरण की दिशा प्रदर्शित होगी बी द्वारा, ई द्वारा, बी ई द्वारा, ई और गुणे बी द्वारा। तो इसका भी आंसर को जो है आप सभी विद्यार्थी कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर बताइएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि आवेश क्यू एक समान चुंबकीय क्षेत्र बी के समांतर भी वेग से गति कर रहा है, आवेश पे लगने वाला बल का मान है क्यू भी है, क्यू बी यहाँ जीरो है, बी भी बटा क्यू है, तो चार ऑप्शन इसमें भी दिया गया है। तो इस पेपर को जो है आप सभी विद्यार्थी पूरे तैयार कर लीजिएगा, 2023 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पेपर है। दो का क देख सकते हैं, एम्पियर का परिपथी नियम लिखिए। एम्पियर का परिपथी नियम क्या है, यह प्रश्न पूछा गया है, एक नंबर का प्रश्न है। सभी प्रश्नों को हल करके वीडियो अपलोड किया जाएगा अगले भाग वाले वीडियो को। इस भाग में केवल प्रश्न के बारे में बताया जा रहा है। यहाँ देख सकते हैं, वैद्युत द्विध्रुव को परिभाषित कीजिए, इसके द्विध्रुव आघूर्ण का सूत्र भी लिखिए, एक नंबर का प्रश्न है। एक प्रोटॉन एवं एक अल्फा कण समान वेग से गति कर रहा है हैं, इनसे संबंध दी ब्रागली तरंगदैर्ध्य में संबंध ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दी ब्रागली तरंगदैर्ध्य का सूत्र का जो है बताना है। प्रश्न इसका भी उत्तर जो है एक नंबर में दिया गया है, मतलब एक नंबर का यह प्रश्न है। अगला प्रश्न देख सकते हैं, छः हजार एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य के समांतर किरण पुंज तीन गुणे दस के पावर माइनस छः मीटर चौड़े झिर्री के लंबवत आपतित तो हो रही है, प्राप्त विवर्तन प्रारूप में केंद्रीय उच्चिष्ट की कोणीय चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो यह चैप्टर जो है विवर्तन प्रश्न का है। विवर्तन पाठ में आप सभी विद्यार्थी अगर पढ़े होंगे तो इसको आंसर को जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगले भाग में इसका संपूर्ण हल करके बताया जाएगा। दिए गए परिपथ में डी वन एवं डी टू आदर्श डायोड है, तीन ओम प्रतिरोध में प्रवाहित धारा का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पे दो डायोड दिया गया, डी वन और डी टू दिया गया, इसमें जो है प्रवाहित धारा का मान पूछा जा रहा है। अगला प्रश्न है, किसी वैद्युत सेल के वैद्युत वाहक बल का अर्थ समझाइए, एक नंबर का यह प्रश्न है। तो अगला देख सकते हैं, अगला प्रश्न क्या आया है। अब खंड स में आ जाएंगे और तीन का क में देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया, एलईडी का पूरा रूप लिखिए, मतलब एलईडी का पूरा फुल फॉर्म बताना, इसके महत्व का उल्लेख कीजिए। अगला क्वेश्चन दिया गया, प्रेरित वैद्युत वाहक बल का अर्थ समझाइए। 10 हेनरी प्रेरक तत्व 10 ओम प्रतिरोध वाली एक कुंडली 15 वोल्ट के बैटरी से जुड़ी है। यदि परिपथ की कुंजी को दबाने में जीरो दशमलव एक सेकंड का समय लगता है तो कुंडली में प्रेरित औसत विद्युत वाहक बल की गणना कीजिए। दो नंबर का यह प्रश्न आया है। तो देख सकते हैं अगला प्रश्न है गौ वाला प्रत्यावर्ती धारा का वर्ग माध्य मूल I R M S से आप क्या समझते हैं? प्रत्यावर्ती धारा के वर्ग माध्य मूल मान और शिखर मान आई जीरो में संबंध लिखिए। तो दोनों के बीच में क्या संबंध है? I R M S बराबर आपसे विद्यार्थी जानते होंगे, I R M S बराबर क्या होता है? आई जीरो बटा क्या होता है? करनी में दो होता है। इसका पेपर जो है आपको संपूर्ण हल करके जो है अगले भाग के वीडियो में बताया जाएगा। तो घ वाला प्रश्न देख सकते हैं। प्रश्न क्या दिया गया कि एक समान दो वृत्ति पास चित्रानुसार व्यवस्थित है। तो यहाँ पर एक पास बनाया गया है और इसमें से जो है प्रश्न पूछा गया है, दोनों पास में प्रवाहित धारा एवं उनकी त्रिज्याएं बराबर है, किंतु ओ पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का परिणाम एवं दिशा ज्ञात कीजिए। दो नंबर का प्रश्न है। अगला प्रश्न देख सकते हैं कि अगला प्रश्न क्या आ, अब यहाँ खंड द देख सकते हैं, चार का क है, किसी प्रत्यावर्ती स्रोत से प्रतिरोध प्रेरक एवं संधारित्र श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, परिपथ आरेख बनाइए, इस परिपथ के प्रतिबाधा एवं अनुनादी आवृत्ति ज्ञात कीजिए। बहुत ही यह महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला देख सकते हैं ख वाला प्रश्न दिया गया है कि दिए गए संजाल में बिंदु ए एवं बी के बीच तुल्य धारिता ज्ञात कीजिए। यदि ए एवं बी के मध्य 15 वोल्ट के बैटरी से जोड़ दे तब संधारित्र पर आवेश की मात्रा ज्ञात कीजिए। यहाँ पर एक परिपथ भी बनाया गया है और इसमें जो है संधारित्र पर आवेश की मात्रा की गणना करना है। अगला प्रश्न दिया गया है कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी फैराडे के नियमों को लिख कर समझाइए। तो यहाँ वैद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम जो है पूछा जा रहा है, बहुत ही ये भी I am P question है। किसी सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता से क्या तात्पर्य है, सही सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता का सूत्र लिखिए जबकि अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बनता है। एक सही सूक्ष्मदर्शी की नेत्रिका नेत्रिका एवं जो है अभिदृश्य की फोकस दूरी यहाँ पर छः दशमलव दो पाँच सेमी है एवं दो सेमी है, दोनों के बीच की दूरी पंद्रह सेमी है। अभिदृश्यक से वस्तु की दूरी हो ताकि अंतिम प्रतिबिंब अनंत पर बने। तो यहाँ पर दो प्रश्न इसमें ज्वाइंट किया गया है और इसमें एक न्यूमेरिकल भी है और एक थ्योरी प्रश्न दिया गया है। अगला प्रश्न देख सकते हैं, द्रव्यमान क्षति एवं बंधन ऊर्जा को परिभाषित कीजिए। बंधन ऊर्जा द्रव्यमान क्षति के संबंध में लिखिए। हीलियम जो है टू एच आई फोर नाभिक के लिए द्रव्यमान क्षति जीरो दशमलव जीरो तीन चार ए एम यू है, इस नाभिक की बंधन ऊर्जा की ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर जो है बंधन ऊर्जा की जो है क्वेश्चन न्यूमेरिकल पूछा गया है कि बंधन ऊर्जा की गणना करना है। तो अगले भाग में जो है संपूर्ण पेपर हल के बारे में बताया जाएगा, इस भाग में केवल पेपर को बताया जा रहा है। अगला प्रश्न देख सकते हैं, अगला प्रश्न क्या है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। आइंस्टीन, देखिए यह प्रश्न बहुत ही आईएमपी, आइंस्टीन पाँच का का, आइंस्टीन के प्रकाश वैद्युत प्रभाव संबंधी समीकरण का उल्लेख कीजिए, उसके आधार पर प्रकाश वैद्युत प्रभाव के नियमों की व्याख्या कीजिए। अगला दिया गया है कि यहाँ पर जो प्रश्न दिया गया आइंस्टीन का जो है वैद्युत प्रभाव संबंधी नियम को समीकरण लिखना है। अगला जो क्वेश्चन दिया गया नाभिकीय विखंडन एवं नाभिकीय संलयन को समझाइए तथा दोनों में अंतर लिखिए।
सूर्य से प्राप्त ऊर्जा किस प्रकार के परिणाम हैं? यहाँ पर नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन के बारे में आपको बताना है। वैद्युत चुंबकीय तरंगों के किसी चार अभिलक्षणों को लिखिए। एक वैद्युत चुंबकीय तरंग निर्वात में जेड अक्ष से संचारित है, उसके वैद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र सदिशों के बारे में आप क्या कहेंगे? यदि इसकी तरंग दैर्ध्य जो दिया गया है दस मीटर हो तो इसकी आवृत्ति क्या होगी? ये भी प्रश्न जो है महत्वपूर्ण न्यूमेरिकल दिया गया है। आँख का समंजन क्षमता से आप क्या अभिप्राय है, मतलब आँख के समंजन क्षमता से आप क्या समझते हैं? और यहाँ पर एक न्यूमेरिकल प्रश्न को भी जोड़ दिया गया है। दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति के लिए निकट बिंदु आँख से डेढ़ सौ सेमी दूर है, वह 25 सेमी दूर रखी पुस्तक को पढ़ना चाहता है, किस प्रकार कितने फोकस दूरी का लेंस का प्रयोग करना होगा? तीन नंबर का यह प्रश्न है। तो इसमें दो प्रश्न पूछा गया, आँख का समंजन क्षमता पूछा गया है और एक न्यूमेरिकल प्रश्न पूछा गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं एक अथवा प्रश्न दे दिया गया है, किसी पतले उत्तल लेंस के लिए लेंस मेकर सूत्र का व्युत्पन्न कीजिए, मतलब मेकर सूत्र का निगमन करके यहाँ पर बताना है। तीन नंबर का प्रश्न है, तो इसमें अथवा करके है, तो अथवा अगर लिखना चाहते हैं तो अथवा भी आप लोग लिख सकते हैं। अगला देख सकते हैं प्रश्न क्या दिया गया कि वैद्युत परिपथ संबंधी किरचॉफ का नियम, ये तो हर साल के पेपर में पूछा जाता है। किरचॉफ के नियमों का उल्लेख कीजिए, उसके आधार पर व्हीटस्टोन सेतु का संतुलन अवस्था के लिए सूत्र प्राप्त कीजिए। तीन नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। आगे देख सकते हैं अगला प्रश्न क्या आया हुआ है, देख सकते हैं तो यहाँ पर दिया गया है खंड यह है और यह पाँच नंबर का क्वेश्चन है। स्थिर वैद्युत वैद्युति के लिए गाउस का प्रमेय, प्रमेय को लिखकर सिद्ध कीजिए, मतलब गाउस का नियम को यहाँ पर सूत्र का निगमन करना है। किसी खोखले बेलन के लिए भीतर सत्रह दशमलव सात गुणे दस के पावर माइनस बारह कूलाम आवेश है, उसके वक्र पृष्ठ से संबंध वैद्युत फ्लक्स एक दशमलव पाँच न्यूटन मीटर का स्क्वायर कूलाम के माइनस इनवर्स है। इसके लिए किसी एक समतल पृष्ठ में संबंध वैद्युत फ्लक्स क्या होगा? तो यहाँ पर जो है गाउस का नियम पूछा गया है और एक सूत्र का जो है निगमन यहाँ पर गाउस का और एक न्यूमेरिकल पूछा गया है। इसी में अथवा करके दिया है किसी धात्विक चालक की वैद्युत धारिता का अर्थ समझाइए। किसी समांतर प्लेट संधारित की धारिता के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए जबकि प्लेटों के बीच आंशिक रूप से पारावैद्युतांक पदार्थ भरा हो। तो यहाँ पर जो है संधारित की धारिता का सूत्र का निगमन करना है। ये इसमें दो प्रश्न अथवा करके दिया गया था। और अगला देख सकते हैं, अगला प्रश्न दिया गया है संपर्क में रखे दो पतले पतले लेंस का संयोजन के लिए जो है फोकस दूरी का सूत्र का निगमन कीजिए। यदि दूसरा लेंस समान फोकस दूरी का अवतल लेंस ले लिया जाए तब इस संयोजन को फोकस दूरी क्या होगी। एक उत्तल लेंस और एक समतल दर्पण परस्पर 20 सेमी की दूरी पर है लेंस। यहाँ देख सकते हैं इसमें दो प्रश्न दिया गया है। यहाँ पर जो प्रश्न दिया गया न्यूमेरिकल भी दिया गया है और जो है एक थ्योरी का भी प्रश्न इसमें जोड़ा गया है। तो प्रश्न को एक बार और अच्छे से देख लेते हैं कि प्रश्न क्या इसमें दिया गया है। तो संपर्क में रखना था और इसमें जो है समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या है, 20 सेमी दूरी पर है। लेंस पर आपतित समांतर किरण पुंज द्वारा अंतिम प्रतिबिंब लेंस के प्रकाशिकी केंद्र पर बनता है।
संयुक्त किरण का आरेख बनाकर लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए, पाँच नंबर का प्रश्न है। अगला प्रश्न देख सकते हैं, अगला प्रश्न क्या दिया गया, आठवां, पीएन संधि डायोड, ये भी प्रश्न हर साल के पेपर में आता है। अवक्षय, अवक्षय परत एवं विभव प्राचीर पर अग्र अभिनति का क्या प्रभाव पड़ता है? संधि डायोड का उपयोग करके पूर्ण तरंग दिष्टकारी का परिपथ आरेख बनाइए एवं दिष्टकारी की कार्यविधि का उल्लेख संक्षेप में कीजिए, पाँच नंबर का यह प्रश्न है। तो और यहाँ पे देख सकते हैं अथवा करके यहाँ पे दिया गया है कि बोर का परमा-, परमाणु प्रारूप के अभिगृहितों को लिखिए, इसके आधार पर हाइड्रोजन परमाणु बोर कक्षा की त्रिज्या के लिए सूत्र का निगमित कीजिए। तो यहाँ पर बोर का जो है परमाणु त्रिज्या का जो सूत्र का निगमन करना है, पाँच नंबर का यह प्रश्न है। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, नौवां प्रश्न है, चुंबकीय क्षेत्र में किसी धारावाही कुंडली पर लगने वाले बल आघूर्ण का व्यंजक प्राप्त कीजिए, किसी धारावाही को एमीटर में कैसे परिवर्तित करेंगे। 20 जो है माइक्रो एम्पियर डायोड सुग्राहिता वाले संधारित्र के पैमाने पर 30 खाने हैं और उसके प्रतिरोध 20 ओम है, एक एम्पियर तक धारा मापने वाले एमीटर में कैसे परिवर्तित करेंगे। तो यहाँ पर पाँच नंबर का यह प्रश्न पूछा गया है। इसका अथवा दे दिया गया है कि विभव मापी एवं वोल्ट मीटर से श्रेष्ठ क्यों माना जाता है। एक विभव मापी के तार की लंबाई 200 सेमी है और इसमें प्रवाही धारा तीन गुणे दस के पावर माइनस दो एम्पियर है। एक दशमलव पाँच वोल्ट की 10 ओम के आंतरिक प्रतिरोध वाले लेंस को संतुलन बिंदु 50 सेमी प्राप्त होता है। लेंस के लिए वोल्ट मीटर जोड़ने पर संतुलन बिंदु जो है उनचास सेमी पर आ जाता है। विभव मापी के तार को प्रतिरोध वोल्ट मीटर का प्रतिरोध एवं उसके पाठ्यांक की गणना कीजिए। पाँच नंबर का ये भी क्वेश्चन है, तो प्रश्न को ध्यान से देख लीजिएगा और इसको हल कीजिएगा। यदि हल नहीं हो पाएगा तो इसका अगले भाग का वीडियो को आप सभी विद्यार्थी जरूर देखिएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट में जो है भौतिक नियतांक दिया रहता है, तो इन भौतिक नियतांक का मान जिसकी जरूरत पड़ेगा इसमें जब हल करेंगे न्यूमेरिकल तो इसमें से आप लोग न्यूमेरिकल के लिए जो है इसका भौतिक जो है मान को देख सकते हैं। इसमें 2023 के लिए यह महत्वपूर्ण प्रश्न बताया गया है। यह पेपर 2022 का एग्जाम में आया हुआ था, तो इस पेपर को जो है आप सभी विद्यार्थी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। 2023 में जो है बहुत ही यह महत्वपूर्ण माना जाएगा। तो 2023 में के लिए जो है यह पेपर इतना महत्वपूर्ण है कि इसमें से कम से कम जो है 20 नंबर का प्रश्न जो है पूछा जाएगा। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।